नमस्कार साथियों, Utkarsh Engineers Classes के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं खेमेंद्र आपका स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की तैयारी बहुत ही बेहतर तरीके से चल रही होगी। तो एक बार फिर से मैं आपके सामने यहाँ पर जुड़ चुका हूँ एक और नोटिफिकेशन के साथ। किस नोटिफिकेशन की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं, डिपार्टमेंट है THDC, जी हाँ, टेहरी हाइड्रो का ये डिपार्टमेंट है और इस डिपार्टमेंट के अंदर आपकी वैकेंसीज आई है। जो भी आपके ग्रेजुएट्स है, बीटेक स्टूडेंट है, मैं पहले ही वीडियो की स्टार्टिंग बताया था कि किन लोगों के लिए ये वीडियो होने वाला है, ताकि आप उसको जिन जो लोग इंटरेस्टेड है वो इस वीडियो को देखते रहिए और अगर मान लीजिए आप डिप्लोमा से अगर आपके काम का ये वीडियो नहीं है तो फिर आप इसको स्किप कर दीजिए, सिंपल सी बात है। तो अगर आप बीटेक स्टूडेंट है तो आपके लिए ये पोस्ट यहाँ पर निकाली है THDC India limited करके डिपार्टमेंट, जो कि एक मिनी रत्न कंपनी है। एक और इंपॉर्टेंट बात बताया हूँ कि अगर आपने gate एग्जामिनेशन दिया है और gate एग्जामिनेशन में आपकी बेहतर रैंक है तो फिर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। gate के थ्रू एक और वैकेंसी आपकी आ चुकी है, तो देखते हैं कितनी कितनी वैकेंसीज है, किन किन ब्रांचेस में है, क्या लास्ट डेट है, किस तरीके का प्रोसेस है, इन सब के बारे में बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो के अंतर्गत। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। THDC India limited ये एक मिनी रत्न कंपनी है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पीएसयू है, ये पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग पीएसयू जैसे कि आप जानते हैं। इलेक्ट्रिसिटी बनाने का काम करती है, टिहरी हाइड्रो प्रोजेक्ट्स है, तो इसके जो लोकेशंस होती है वो ऐसी मेन सिटीज में नहीं होती, हाइड्रो प्रोजेक्ट जहां पर है वहीं पर आपकी पोस्टिंग यहाँ पर होने वाली है। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, मिनी रत्न कंपनी है, यहाँ पे लिखा हुआ है कहाँ कहाँ पे इनके प्रोजेक्ट्स है, ये भी यहाँ पे मेंशन है सारी चीजें। तो ये पीडीएफ आप बिल्कुल देख सकते हैं THDC की वेबसाइट पे जाके, ठीक है। अब सीधे चलते हैं डिटेल ऑफ पोस्ट पे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें सिविल इंजीनियरिंग के लिए कितनी पोस्ट है, सिविल इंजीनियरिंग के लिए पोस्ट की बात करें तो total number of post civil के लिए है 36। जी हाँ दोस्तों, total number of post civil के लिए कितनी बता रहे हैं यहाँ पे, 36 पोस्ट बता रहे हैं। ये रहा 36 Number of Post है सिविल के लिए। जी हाँ, 36 Number of Post है बेटा सिविल के लिए। अब इसमें फिर अलग-अलग कैटेगरीज के हिसाब से इसको बांट दिया गया है, तो कोई प्रॉब्लम की बात यहाँ पर है नहीं। नेक्स्ट हम चल रहे हैं इलेक्ट्रिकल के लिए, same number of post electrical के लिए भी कितनी पोस्ट है बेटा, 36 पोस्ट है इलेक्ट्रिकल के लिए भी। जी हाँ, 36 पोस्ट है इलेक्ट्रिकल के लिए भी, अलग-अलग कैटेगरीज में उसको बांट दिया गया है। नेक्स्ट हम चल रहे हैं आ, हमारे तीसरी आ, ब्रांच के लिए जो कि है मैकेनिकल की। मैकेनिकल के लिए टोटल Number of Post है 18। तो यहाँ पे तीन ब्रांचेस में हमको वैकेंसी दिखी है, सिविल में 36, इलेक्ट्रिकल में 36 और मैकेनिकल में 18 वैकेंसीज हमको यहाँ पे दिखी है।
सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल में, तीन ब्रांचेस में हमको यहाँ पे वैकेंसी दिखी है दोस्तों। तो चलिए आगे चलते हैं और पूरा प्रोसेस के बारे में जान लेते हैं, क्या-क्या यहाँ पे प्रोसेस है, क्या-क्या आप लोगों को करना होगा इस जॉब के लिए। तो स्टार्टिंग में मैंने पहले बता दिया कि gate स्कोर आपका बेहतर होना चाहिए, उसके आधार पे ये पूरा का पूरा रिक्रूटमेंट होने वाला है। और उसमें भी कितना वेटेज है इंटरव्यू का, कितना वेटेज है gate के मार्क्स का, उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वालिफिकेशन पे बात करते हैं। फुल टाइम बीई बीटेक, जी हाँ दोस्तों, फुल टाइम बीई बीटेक आपके पास होना चाहिए इसको अप्लाई करने के लिए। ये तो नॉर्मल सी बात है, इसमें कोई समस्या की बात है नहीं कि बी बीटेक आपके पास होना चाहिए, बीटेक की डिग्री आपके पास होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग के अंतर्गत, सिविल इंजीनियरिंग के अंतर्गत। और मिनिमम मार्क्स 65 है। मिनिमम मार्क्स कितना है? 65 से कम आपके बीटेक के अंदर नहीं होने चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। एंड यहाँ पे आपके ट्वेल्थ और टेंथ की मार्कशीट भी कंसीडर करी जाएगी। एज लिमिट एज ऑफ पाँच चार दो हजार तेईस तक, पाँच चार दो हजार तेईस मतलब पाँच अप्रैल 2023 तक जब ये नोटिफिकेशन आया है उस डेट तक आपकी एज 30 साल से कम होनी चाहिए, आपकी एज 30 साल से कम होनी चाहिए। ये भी बिल्कुल सिंपल सी बात है, इसमें कोई समस्या की बात है नहीं, ठीक है। आगे चलते हैं। अगर हम इलेक्ट्रिकल की बात करें तो बिल्कुल सेम टाइप की यहाँ पे एनालिसिस दिया गया है, बट यहाँ मैं ब्रांचेस को जरूर स्पेसिफाई करना चाहूंगा। कई सारे बच्चों को डाउट आता है ब्रांचेस के चक्कर में कि ट्रिपल ई वाले स्टूडेंट हैं हम, क्या हम ई वाले में अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। तो ध्यान से सुनो, engineer trainee electrical full time BTech आपका होना चाहिए रिलेवेंट डिसिप्लिन में। अभी रिलेवेंट डिसिप्लिन क्या है ध्यान से सुनो, अगर आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से बीटेक करी है तो फिर आप एलिजिबल होंगे इसके लिए। अगर आपने इलेक्ट्रिकल पावर इंजीनियरिंग से बीटेक करी है तो भी आप एलिजिबल होंगे। अगर आपने इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसको आप ट्रिपल ई बोलते हैं, ठीक है ना, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, तो उससे अगर आपने बीटेक करी है तब भी आप एलिजिबल होंगे। और power system and high voltage engineering engineering से भी अगर आपने बीटेक करी है तो आप एलिजिबल होने वाले हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज यह है कि 65% से ज्यादा आपके मार्क्स होने चाहिए इस पीएसयू के अंतर्गत, और 30 साल से आपकी कम एज होनी चाहिए, और और आपकी टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट भी यहाँ पे इवेल्युएट करी जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट मैकेनिकल, मैकेनिकल में बात कर लेते हैं। सिमिलर काइंड ऑफ मेथड है यहाँ पर भी, बीटेक आपका होना चाहिए। कौन कौन सी ब्रांचेस, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से बीटेक करी है तो फिर आप एलिजिबल है, मैकेनिकल एंड ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से बीटेक करी है तो भी आप एलिजिबल यहाँ पे होने वाले हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए ये पोस्ट नहीं है, mechanical, triple E, electrical and your civil, in students के लिए ये पोस्ट होने वाली है। क्लियर बात है। चलो नेक्स्ट चलते हैं, रिलैक्सेशन वगैरह ये खैर आप देख लीजिएगा, क्योंकि ये THDC की वेबसाइट पे जब आप जाएंगे तो ये पूरा का पूरा पीडीएफ आपको वहां पे मिल जाएगा, उसको जाकर आप बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, देख सकते हैं। सीधे चलते हैं नेक्स्ट सिलेक्शन प्रोसेस के ऊपर।
अब देखो, the eligible candidate must appear the GATE gate examination 2022 के बेसिस पे ये पूरा का पूरा एनालिसिस होने वाला है। ध्यान से सुनिए दोस्तों, gate एग्जामिनेशन 2022 के प्रोसेस पे ये पूरा एनालिसिस यहाँ पर होने वाला है। और ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस है यहाँ पर gate 2022 के एनालिसिस, अच्छा मतलब नोटिफिकेशन तो अभी अभी आया है, ये देखिए जरा आप, नोटिफिकेशन की डेट क्या है, 5/4/2023, और इन्होंने क्या बोला है, कौन से gate एग्जामिनेशन की बात करी है, देखिए जरा। The eligible candidate must have appear in the GATE gate examination 2022. So this is the most important point here कि gate 2022 के मार्क्स के ऊपर यहाँ पर ये आपको बुला रहे हैं, ये 2023 नहीं लिखा है, ठीक है। Candidate shall shortlist on the base of gate 2022 score from the above among candidate who have applied against the advertisement. अच्छा, मतलब gate 2022 के पेपर के हिसाब से आप लोगों को यहाँ पर अप्लाई करना है। साफ तौर पे लिखा है gate 2022, gate 2022। क्लियर बात है? यस बेटा। कौन कौन सी ब्रांचेस में आपका ये पेपर होना चाहिए? सिविल के लिए सीई कोड, ई कोड और एमई कोड। क्लियर बात है बेटा? तो ये इस साल 2023 की बात नहीं कर रहा, gate 2022 के gate स्कोर की बात कर रहा है, उसके आधार पर ही ये आपको सिलेक्शन के लिए बुलाना चाहेगा। तो यार काफी सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका gate 2022 में बेहतर स्कोर आया होगा, ठीक है ना। तो वो लोग मान लीजिए एमटेक कर रहे हैं या फिर पी एच एमटेक कर रहे हैं किसी भी आईआईटी से या फिर कहीं से भी एनआईटी से, अगर वो इस फॉर्म को फिल करते हैं तो यहाँ पे चांस बन जाते हैं, ठीक है ना। क्लियर है? यस। मैं ये नहीं कह रहा कि 2023 वाले फ्रेश स्टूडेंट ही भरेंगे, 2022 वाले स्टूडेंट्स भी भर सकते हैं। Next, for calculation of final score candidate employment, यहाँ पर वेटेज दे रखा है कि gate 2022 के स्कोर के हिसाब से आपको 70% वेटेज दिया जाएगा और उसके आधार पे आपको बुलाया जाएगा पर्सनल इंटरव्यू पे। पर्सनल इंटरव्यू आपका 30% मार्क्स के हिसाब से होगा। तो यहाँ पे जो पीआई होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और सिलेक्शन को डिफाइन करता है दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंटली सिलेक्शन को डिफाइन क्या क्या चीज करती है यहाँ पे जो पर्सनल इंटरव्यू है। तो this is also a very important point है। ओके, ये चीजें आप देख सकते हैं जो रिजर्वेशन वाली कैटेगरी है। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि कभी भी आप जब किसी चीज के बारे में प्रिपेयर करते हो तो मोटिवेशन आना बहुत जरूरी होता है। मोटिवेशन जब तक नहीं आता ना तो मजा नहीं आता, ठीक है। तो कंपनसेशन पैकेज मैं आपको बता देता हूँ, तो बहुत ही अट्रैक्टिव इनका पैकेज है। 50,000 in the pay scale starting E two grade पे आपको मिल रहा है। यहाँ पे 50,000 का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, ये 50,000 है, this is the basic amount, okay. And इस बेसिक अमाउंट के ऊपर आजकल जो सेंट्रल गवर्नमेंट में नॉर्म्स चल रहे हैं उसके हिसाब से 42% डीए मिलता है, इस 50,000 का 42% एडिशनल ऐड होके मिलता है। और फिर उस 50,000 का आई थिंक हार्ड लोकेशंस के हिसाब से 10% इस 50,000 का अलग से मिलता है, मतलब 5,000 वो अलग से। फिर उसके हिसाब, उसके बाद nine percentage H R A, nine percentage H R A है जितनी भी टीयर 3 सिटीज है उनका, ठीक है ना, तो वो अलग से मिलेगा। तो ये इस तरीके से यही बेसिक अमाउंट काफी टाइम्स हो जा, हो जाता है। आई थिंक 1.6 टाइम्स तक हम टच कर, कर देते हैं, उससे भी ज्यादा हो जाता है कई कई पी एस यूज में, क्योंकि ये पी एस यूज में अलग तरीके के अलाउंसेज और होते हैं, तो वो इसी के परसेंटेज के हिसाब से आपको ज्यादा मिलता रहता है, ठीक है ना। कभी अब, अ, डी एम आर सी में जाएंगे तो वहाँ 1.8 भी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, काफी अच्छे ये पैकेज बन जाता है आपका, ठीक है ना। रजिस्ट्रेशन फी देख लीजिए, छह सौ रुपए की रजिस्ट्रेशन फी है। सर्विस बॉन्ड एग्रीमेंट, ये सब चीजें आप पढ़ लेंगे अच्छे तरीके से, कितने साल का सर्विस बॉन्ड, इसमें खैर इतना परेशान होने की जरूरत है नहीं। प्लेसमेंट आपको जहां पे भी साइट्स है वहां पर आपको प्लेसमेंट मिलेगी। नेक्स्ट चलते हैं सर, लास्ट डेट अगर दिख जाए तो बढ़िया हो जाए कि लास्ट डेट क्या रहेगी इसको फॉर्म को फिल करने की। How to apply, how to apply में कुछ भी नहीं करना, आपको ऑनलाइन इसको अप्लाई करना है। इसकी वेबसाइट पे, THDC की वेबसाइट पे जाएंगे, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा और आपको इसको अप्लाई कर देना है, ठीक है। कॉपीज को अपलोड करने के लिए बोलेगा gate 2022 के स्कोर कार्ड आपके पास होना चाहिए, इस चीज का ध्यान रखेंगे, बस मेन चीज वही है। और अपनी सारी की सारी जो डॉक्यूमेंट्स है आपके वो आपके पास होने चाहिए। क्लियर बात है। चलिए तो लास्ट में चलते हैं सर, डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। जी हाँ, डेट्स आ चुकी है। ओपनिंग डेट्स, जी हाँ, opening dates of online registration जो कि ऑलरेडी हो चुकी है 5/4/2023 सवेरे 10 बजे, 5 अप्रैल टू 2023 को यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे। और कब तक ऑनलाइन एप्लीकेशन होंगे? 4/5/2023, मतलब 4 मई 2023 तक ये ऑनलाइन एप्लीकेशन होंगे, ठीक है। 4 मई 2023 तक ये ऑनलाइन एप्लीकेशन होने वाले हैं। Last date of submission of payment of detail, तो 6 तारीख तक लास्ट डेट ऑफ पेमेंट आप कर सकते हैं, इसमें आपको कोई चिंता की बात है नहीं। तो I think यही इंपॉर्टेंट बातें थी जो यहाँ पे हमको डिस्कस करनी थी। I think, अ, इस नोटिफिकेशन में ऑलमोस्ट सारी की सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं, किन के लिए नोटिफिकेशन है, कौन से gate एग्जाम से ये, अ, रिक्रूटमेंट कर रहे हैं। 70%, अ, आपका, अ, सिलेक्शन प्रोसेस होगा gate के थ्रू और 30% आपका पीआई होगा, पर्सनल इंटरव्यू होगा। और कौन-कौन सी ब्रांचेस के लिए, मैकेनिकल के लिए, सिविल के लिए और इलेक्ट्रिकल के लिए है। सिविल में और इलेक्ट्रिकल में 36 36 वैकेंसी है, मैकेनिकल में 18 वैकेंसी है। तो अगर आपका बेहतर gate स्कोर है 2022 के हिसाब से तो फिर आप इसको डेफिनेटली अप्रोच कर सकते हैं और एक गवर्नमेंट जॉब अपने नाम पे रखवा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको फायदेमंद लगा होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, और इसी तरीके के और वीडियोस देखने के लिए और वीडियोस की जानकारी और इसी तरीके के पीएसयूज की जानकारी के लिए, ताकि आप अपडेटेड रहें कि जी हाँ इस तरीके का भी वैकेंसी होती है और इस तरीके से आपकी जॉब लग सकती है किसी भी डिपार्टमेंट में, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम रेगुलर बेसिस पे बहुत सारे वीडियोस बनाते हैं ताकि आप लोग अपडेटेड रहें, आप लोगों को पता चलता रहे, एज ए इंजीनियर आप लोगों को पता चलता रहे कि हाँ यार इस इस क्षेत्र में मेरी जॉब लग सकती है। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ इस वीडियो को यहाँ पे समाप्त करते हैं। और अगर आप इस, मान लीजिए इस वीडियो से आपका कोई लेना देना नहीं है और आप लोगों ने gate का एग्ज़ाम दिया भी नहीं है, फिर भी इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर भेज देना, क्योंकि हो सकता है कि आपका इस वीडियो को भेजने की से आपके दोस्त को ये पता चल जाए कि हाँ इस तरीके से मैं इस फॉर्म को भर सकता हूँ और यहाँ पर अपनी जॉब अचीव कर सकता हूँ। क्लियर? तो उम्मीद करते मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। जब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार।